क्या है रूस और नाटो की साथ दशक पुरानी दुश्मनी आखिर नाटो से क्यों डरता है रूस रूस और यूक्रेन विवात की एक मुख्य वज़ा है नाटो रूस यूक्रेन को नाटो में शामिल होने से रोकने के लिए ही जंग तक पहुँच गया है ऐसे में सवाल ये कि यूक्रेन को नाटो में शामिल होने से क्यों रोक रहा रूस दर असल अमेरिका नहीं सोवियत संग की विस्तारवादी नीती को रोकने के लिए 1944 में नाटो की शुरबात की जब नाटो बना तब इसके 12 सदसे देश थे जिन में अमेरिका के अलावा ब्रिटेन, फ्रांस, कनाडा, इटली, नीदरलेंड्स, आइसलेंड, बेल्जियम, लग्जंबर्ग, नॉर्वे, पोतगाल और डेन्माक शामिल है आज नाटो में 30 देश शामिल है रूस को लगता है कि अगर यूकरीन नाटो में शामिल हुआ तो नाटो देश के सैनिक और ठिकाने के उसकी सीमा के पास आकर खड़े हो जाएंगे क्या है नाटो? नाटो एक सैनिकड बंधन है जिसका मकसद साजा सुरक्षा निती पर काम करना है अगर कोई बहरी देश किसी नाटो देश पर हमला करता है तो उसे बाकी सदस्य देशों पर हुआ हमला माना जाएगा और उसके रक्षा के लिए सभी देश मदद करेंगे तो सवाल ये ये रूस की चिड की असली वज़ा क्या है सोवियत संग के बिखरने के बाद दुनिया में अमेरिका ही एक मात्र सूपर पावर बन गया अमेरिका के नत्रत वाला नाटो अपना दैरा बढ़ाता चला गया सोवियत संग से तूट कर अलग बने देश नाटो के सदस्य बनते चले गया 2004 में इस्टोनिया, लात्विया, लिथुआनिया नाटो में शामिल हो गया 2008 में जौजिया और यूकरेन को भी नाटो में शामिल होने का नियोत्या दिया गया था लेकिन दोनों देश सदस्य नहीं बन सके रूसी राष्टपती पुतिन नाटो के विस्तार आपत्ती जता चुके है पुतिन का कहना है कि हमने साफ कह दिया है कि पूरा में नाटो का विस्तार मनजूर नहीं है अमेरिका हमारे दरभाजे पर मिसाइलों के साफ खड़ा है अगर कनाडा या मेकसिको की सीमा पर मिसाइले तैनात कल दी जाएं तो अमेरिका को कैसा लगेगा अगर यूकरेन भी नाटो से जुड़ जाता है तो रूस पुरी तरह से घिर जाएगा और उसे ये गवारा नहीं है पुतिन का तर्ख है कि अगर यूकरेन नाटो में जाता है तो भविश्य में नाटो के मिसाइले यूकरेन के धलती पर मिंटो में आ जाएंगी जो रूस के लिए बड़ी चुनाती है तो यूकरेन क्यों चाता है नाटो में शामल होना रूस के तुल्ला में यूक्रेन की सेना काफी छोटी है ऐसे में अपनी अजादी को बरकरार रखने के लिए यूक्रेन को ऐसे सेनेगडबंधन की जरूरत है जो उसकी रक्षा कर सके उसे नाटों से बहतर कोई दूसरा संगठन नहीं हो सकता